हेलो गुड मॉर्निंग नमस्कार, मैं दीपक सिंह स्वागत करता हूं आप सबका एक बार फिर से thestudymail के इस यूट्यूब चैनल पे। चलिए, पिछले दिनों हम लोगों ने reasoning का ये वाला क्वेश्चन आप लोगों के लिए दिया था एच डब्ल्यू के तौर पे कि आप लोग इसे सॉल्व करिएगा। आई होप आप लोग बना लिए होइएगा। चलिए इसको देखते हैं ये कैसे बनेगा, ठीक है। तो चलिए, क्वेश्चन कह रहा है कि अंग्रेजी वर्णमाला के अक्षरों में आरंभ से छः अक्षरों को सामान्य क्रम में लिखते हैं, फिर उसके सात अक्षर जो होता है अगला सात अक्षर उसको विपरीत क्रम में लिखते हैं, अगले फिर छः अक्षरों को सामान्य क्रम में लिखते हैं और बचे हुए शेष अक्षरों को हम विपरीत क्रम में लिखते हैं। तो क्वेश्चन हमारे पास चार यहाँ चार यहाँ पे क्वेश्चन हमने आपको दिया था कि बाएं से छब्बीसवां अक्षर, दाएं से चौबीसवां अक्षर और बाएं से सत्रहवां अक्षर और स्थान अपरिवर्तित, कितने मतलब अक्षरों का स्थान अपरिवर्तित रहता है, ठीक है। ये क्वेश्चन था। तो चलिए इसको सॉल्व करते हैं, सिंपली इसको क्या करते हैं, सॉल्व करते हैं। तो चलिए सबसे पहले जो दिया है क्वेश्चन में उसको हम लिखते हैं। तो चलिए हमारा क्वेश्चन है, इसको सॉल्व करते हैं अंग्रेजी वर्णमाला में इस वाला क्वेश्चन को हम सॉल्व करते हैं। तो पहले क्या कह रहा है, कह रहा है कि छः अक्षरों को सामान्य क्रम में लिख रहा है। तो छः अक्षर यहाँ से लिखिए, सॉल्व कर रहे हैं इसको। तो A B C D E F, तीन तीन छः अक्षर हो गया, सिक्स अक्षर ये हो गया सामान्य क्रम में, और उसके बाद अगले सात अक्षर को विपरीत क्रम में लिखा है, ठीक है। तो सात अक्षर इसके बाद छः है तो सात छः तेरह, यानी तेरहवां अक्षर क्या होगा, विपरीत क्रम में होगा। यानी सात अक्षर कौन सा हो जाएगा, पहले हम लिख के बताते हैं। एफ के बाद जी H I J K L M, तीन तीन छः एक सात, ये सात अक्षर जो है ये विपरीत क्रम में कैसे लिखा जाएगा, तो एम पहले लिखा जाएगा, M L K J I H और जी, ये सेवन अक्षर जो है विपरीत क्रम में लिखा गया है, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक सेवन अक्षर। उसके बाद क्या कह रहा है कि अगले छः अक्षरों को सामान्य क्रम में लिखते हैं। छः अक्षर जो है सामान्य क्रम में लिखा गया है, तो एम तक लिखा गया, तो N O P Q R S T, तीन तीन छः एक सात, सात है तो छः ही मतलब रहना है, ठीक है ना, तीन तीन छः। फिर छः अक्षर जो है सामान्य क्रम में लिखा गया है। फिर जो जितना अक्षर बचा हुआ है, बचे हुए शेष अक्षर को हम लोग विपरीत क्रम में लिख रहे हैं, ठीक है। तो बचे हुए शेष अक्षर कौन सा हो जाएगा, एस तक हो गया, तो जेड से अब स्टार्ट करेंगे, जेड एस है तो एस के बाद T U V W X Y Z, total यहाँ पे आपका आ जाएगा छः छः बारह, बारह चौदह छब्बीस, सेवन अक्षर यहाँ पे सेवन हो गया, ठीक है। चलिए ध्यान से देखिए, ये हमारा क्वेश्चन सॉल्व हो गया, ठीक है ना। यहाँ से जो क्वेश्चन कह रहा है कि अंग्रेजी वर्णमाला में अक्षरों को आरंभ से छः अक्षर को जैसे है वैसे लिख दिए, उसके बाद सेवन अक्षर को चेंज किए, फिर छः अक्षर को सामान्य क्रम में लिखे और फिर सेवन अक्षर जो है, सेवन लेटर जो है उसको हम चेंज कर दिए, ठीक है। तो फिर हमारा क्वेश्चन है कि बाएं से छब्बीसवां अक्षर कौन सा होगा। बाएं से यहाँ देखिए, बायां ये हो गया, यहाँ से छब्बीस छब्बीस ट्वेंटी सिक्स वाला अक्षर कौन सा होगा, देखिए छब्बीस नंबर पे कौन सा है, टी है, तो हमारा छब्बीसवां अक्षर कौन सा हो जाएगा, टी। यानी पहले का जो आंसर है आपका वो आ जाएगा टी, ठीक है, कौन सा आंसर आ जाएगा, टी आ जाएगा, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन है, दूसरा क्वेश्चन आपका है दाएं से चौबीसवां अक्षर कौन सा होगा। अब इधर से भी टोटल छब्बीस होता है, इधर से भी टोटल छब्बीस होता है, तो इधर दाएं हो गया, तो दाएं से यहाँ पे छब्बीसवां ये है, तो छब्बीस के पहले पच्चीस, पच्चीस के पहले चौबीस, तो चौबीसवां अक्षर कौन सा हो गया, हमारा क्वेश्चन है चौबीसवां अक्षर, तो चौबीसवां अक्षर कौन सा हो गया, सी। चौबीसवां अक्षर कौन सा हो गया, सी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि बाएं से सत्रहवां अक्षर कौन सा होगा, इधर से सत्रहवां अक्षर। अब देखिए छः सामान्य क्रम में है, सात विपरीत क्रम में है, तो छः सात तेरह, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, यहाँ तक तो हमको लेना नहीं है, लेना हमको सत्रहवां है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो सत्रह होगा वही जो मतलब अल्फ़ाबेटिकल अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर का जो सत्रहवां अक्षर होगा वही हमारा इस क्वेश्चन का आंसर होगा। तो सत्रहवां अक्षर कौन सा हो जाएगा, देखिए यहाँ तक कितना हो गया, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, तो क्यू कितना होगा, सत्रह नंबर पे, एग्जैक्ट सत्रह नंबर पे होता है क्यू, तो यहाँ पे आंसर भी हमारा क्यू आ जाएगा। अब चलिए लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। लास्ट क्वेश्चन जो है चौथा नंबर आपका कह रहा है कितने अक्षरों का स्थान अपरिवर्तित है। यहाँ से देखिए आज स्थान जो है कितने अक्षरों का अपरिवर्तित है, तो पहले यहाँ पे देखिए छः अक्षर यहाँ पे सेम मतलब जैसे वैसे लिखा गया है, फिर छः अक्षर जो है जैसे का तैसे लिखा गया, यानी टोटल कितना हो गया, टोटल आपका हो गया बारह लेटर हो गया, ठीक है। अब इसमें से यहाँ पे देखिए सेवन है और इसमें भी सेवन है, तो ये दोनों में एक एक बचा हुआ होगा ना, जैसे देख लीजिए यहाँ पे मिलाते हैं, यहाँ पे छः तो सात आठ नौ दस, तो जे जो होगा दस नंबर पे ही आता है। जे के बाद के है जो ग्यारह नंबर पे आता है, तो एक ये वाला स्थान अपरिवर्तित रहेगा और एक ये देखिए ये तेईस वाला नंबर, ये तेईस नंबर पे हमेशा आता है तो आता है। यहाँ पे बारह में प्लस दो जुड़ जाएगा तो आपका आ जाएगा चौदह, तो टोटल कितना हो जाएगा यहाँ से आपका, टोटल यहाँ से आ जाएगा चौदह। इसमें बहुत सारा क्वेश्चन और आप ऐड कर सकते हैं, ठीक है, इसको फिलहाल नोट करिए। चलिए हम लोगों ने पहला टाइप जो है कंप्लीट कर लिया, ठीक है। अब अगले टाइप पे टाइप टू पे बात करते हैं। ये क्वेश्चन का टाइप टू है, अल्फ़ाबेटिकल मतलब जो और हम लोग चैप्टर पढ़ रहे हैं अल्फ़ाबेट का, अल्फ़ाबेट जो चैप्टर पढ़ रहे हैं उसका टाइप टू क्वेश्चन है, ठीक है। पहले टाइप को हम लोगों ने बड़े अच्छे तरीके से समझ लिया, ठीक है। अगर नहीं समझ में आया तो फिर आप कमेंट कीजिए, कमेंट में फिर आपको हम समझाएंगे, ठीक है। तो चलिए यहाँ से देखिए क्वेश्चन कह रहा है कि अंग्रेजी वर्णमाला के अक्षरों में पहले का स्थान दूसरे से चेंज कर रहा है, फिर दूसरे का स्थान तीसरे से चेंज कर रहा है, फिर तीसरे का स्थान चौथे से चेंज कर रहा है, फिर चौथे का स्थान पांचवें से। यह प्रक्रिया अंत तक चला रहा है, ठीक है। ये क्वेश्चन कह रहा है, ठीक है, हम नहीं कह रहे हैं, ये क्वेश्चन कह रहा है कि हम यह प्रक्रिया लास्ट तक चलाएंगे, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन यहाँ पे दे रहा है, यानी अपना क्वेश्चन है कि बाएं से छब्बीसवां अक्षर कौन सा होगा और दाएं से चौबीसवां अक्षर कौन सा होगा, फिर बाएं से उन्नीसवां अक्षर कौन सा होगा। यानी कि ये सब प्रक्रिया आपको यहाँ पे, यानी कि ये क्वेश्चन है आपको यहाँ पे सॉल्व करना है, ठीक है। तो क्वेश्चन है यहाँ पे ये है कि अंग्रेजी वर्णमाला, यहाँ क्वेश्चन हम लोग समझ गए, ठीक है, इसको आप सॉल्व करते हैं, ठीक है। सबसे पहले तो ए बी सी डी जो अल्फ़ाबेटिकल होता है, A B C D, A से लेकर जेड तक ये है, ठीक है, हम लिख दिए। उसके बाद क्या करेंगे कि जो क्वेश्चन कह रहा है उसके अनुसार हम लिखते चलेंगे, ठीक है।
उसके बाद question कह रहा है कि पहले वाले का स्थान दूसरे से चेंज कर रहा था। देखिए पहले वाला है ए और इसका दूसरे से चेंज किए तो बी पहले आ गया, ए बाद में चला गया, फिर जैसे वैसे लिख देंगे, ठीक है। अब सेकेंड टाइप में देखिए कि फिर कह रहा है दूसरे वाले का तीसरे से, तो पहले वाले का तो वो बी रहेगा ही, या दूसरा वाला तीसरे से चेंज होगा तो ये सी हो जाएगा, ये ए हो जाएगा, और फिर जो जैसे है वैसे ही आ जाएगा, तो यहाँ जेड तक आ गया। फिर ये प्रक्रिया अंत तक चल रही है, ठीक है, तो ये प्रक्रिया हम अंत तक चलाते हैं। लास्ट में क्या होगा कि लास्ट में आपका ऐसा बनेगा B C D E F, change कोई और नहीं हो रहा है, चेंज आपका ए ही, केवल ए ही आपको आगे की तरफ जा रहा है। देखिए यहाँ पे, यहाँ से ध्यान से देखिए कि आपका कोई अक्षर चेंज नहीं हो रहा है, जो चेंज हो रहा है वो आगे की तरफ आ रहा है, ठीक है। तो ए देखिए, ए यहाँ से चेंज होते होते पीछे की तरफ जा रहा है, तो लास्ट में ए चेंज होते होते कहाँ चला आएगा, लास्ट में ए यहाँ चला आएगा और जेड इसके पहले चला आएगा, ठीक है। यहाँ से आपका ये बन जाएगा, ठीक है। अब जो question पूछ रहा है वो जवाब दे दीजिए। अब देखिए question पूछ रहा है बाएं से छब्बीसवां अक्षर, तो यहाँ दा, दाएं ये हो गया, बाएं ये, दाहिना हाथ ये हमारा हो गया, बायां हाथ ये हो गया, तो बाएं से छब्बीसवां अक्षर कौन सा हो जाएगा, बाएं से छब्बीसवां अक्षर ए हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा, ए हो जाएगा। अब दाएं से चौबीसवां अक्षर पूछ रहा है, आप इधर से चौबीसवां अक्षर देखिए, टोटल छब्बीस है, तो छब्बीस नंबर पे ये है, पच्चीस नंबर पे ये है, चौबीस नंबर पे कौन सा हो जाएगा, डी। तो दाएं से आपका चौबीसवां कौन सा हो जाएगा, डी। अब यहाँ देखिए बाएं से उन्नीसवां पूछ रहा है, देखिए बाएं से उन्नीसवां पूछ रहा है, आपको एक चीज़ याद होगा टी ट्वेंटी, टी यानी कि ट्वेंटी होता है, ठीक है ना। अब लेकिन बाएं से उन्नीसवां पूछ रहा है, यहाँ से ए खत्म हो गया, ए आपका कहाँ चला गया है, लास्ट में चला गया है, तो एक यहाँ से खत्म हो गया, टी बीस पे होता है, एक पहले से अक्षर ए मान लीजिए खत्म ही हो गया, तो टी कितना पे आ जाएगा, उन्नीस पे आ जाएगा। तो हमारा बाएं से कितना हो जाएगा टी, मतलब बाएं से उन्नीसवां कौन सा हो जाएगा, तो टी आ जाएगा आंसर, कौन सा आ जाएगा, टी आ जाएगा। I hope आपको ये टाइप भी समझ में आया होगा। इस पर जो भी question दिया जाएगा आप बना लीजिएगा, ठीक है। आप एक बार इसको देख के नोट कर लीजिए, फिर इसके अगले टाइप पे हम लोग बात करते हैं। अब चलिए ये अगला टाइप है, इसी का मतलब अगला question है कि अंग्रेजी वर्णमाला में अक्षरों को पहले वाले को अक्षर को पहले वाले को दूसरे से चेंज कर रहे हैं और तीसरे को फिर चौथे से कर रहे हैं, फिर पांचवें को छठे से कर रहे हैं, फिर सातवें को छठे को नहीं सातवें को आठवें से कर रहे हैं, यानी कि यह प्रक्रिया फिर अंत तक हम ले जा रहे हैं, ठीक है। फिर से एक बार question सुनिए कि अंग्रेजी वर्णमाला में पहले अक्षर को दूसरे से, तीसरे को चौथे से, दूसरे को नहीं तीसरे को चौथे से, पहले वाले में क्या था कि पहले को दूसरे, दूसरे को तीसरे, तीसरे को चौथे, सीरियल चला रहे थे, लेकिन इसमें सीरियल नहीं चला रहे हैं कि पहले अक्षर को दूसरे से, दूसरे अक्षर को नहीं तीसरे अक्षर को चौथे से चेंज करते हैं। देखिए question दिया गया, फिर आपको ये question आपको बनाना है, ठीक है ना। चलिए कैसे बनाइएगा वो देखिए, पहले जो Alphabetical series होता है A B C D E F G, ये डॉट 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 जेड तक होता है, ठीक है। अब यहाँ से आइए, पहले को दूसरे से, पहले को दूसरे से चेंज कीजिए, B A C D E F G dot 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 G H G तक जेड तक आएगा। फिर उसके बाद देखिए तीसरे को चौथे से कर रहा है, तो बी ए के जगह पे ही रहेगा और सी डी, डी पहले आएगा, सी बाद में होगा, ई एफ जी यहाँ तक जेड तक आएगा। फिर देखिए बी ए ये भी ऐसे ही क्या ऐसा ही रहेगा, क्योंकि फिर कह रहा है पाँचवें को छठे से, ये ये पाँचवा हो गया ना, पाँचवें को छठे से, तो एफ ई फिर आ जाएगा जी डॉट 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 जेड। यह प्रक्रिया लास्ट तक चलाएंगे तो लास्ट में कैसा हमारा बन के आएगा, देखिए लास्ट में आपका कुछ इस तरीके से आएगा, B A D E F E G H होता है तो एच जी हो जाएगा, डॉट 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 होगा, कितना होगा, जेड होता है लास्ट में जेड होगा, Y W X Y Z, Y Z होता है तो जेड वाई हो जाएगा। इस तरीके का आपका लास्ट में बन के आएगा। अब जो question पूछ रहा है वो आंसर दे दीजिए। question आपका पूछ रहा है बाएं से छब्बीसवां अक्षर कौन सा होगा, तो देखिए बाएं ये हो गया, बाएं से छब्बीसवां अक्षर कौन सा हो गया, तो बाएं से छब्बीसवां अक्षर कौन सा हो जाएगा, वाई हो जाएगा। दाएं से चौबीसवां देखिए, दाएं से टोटल यहाँ पे छब्बीस होता है तो छब्बीस पच्चीस चौबीस कौन सा हो जाएगा, चौबीसवां हो जाएगा डी। अब देखिए बाएं से उन्नीसवां अक्षर देखिए कौन सा हो गया। अब यहाँ पे एक चीज़ ध्यान रखिए, ये आगे की ओर चेंज हो रहा है, नहीं कि पीछे की ओर चेंज हो रहा है। तो उन्नीसवां अक्षर पूछ रहा है तो उन्नीसवां अक्षर पहले सम चेंज कर रहे हैं ना, सम ही को ना चेंज कर रहे हैं, जैसे पहले को दूसरे से चेंज कर रहे हैं, फिर तीसरे को चौथे से चेंज कर रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ तक आपको अगर नहीं समझ में आया उन्नीसवां अक्षर कैसे चेंज होगा, तो यहाँ पे देखिए दो चार छः आठ है, और आगे तक ले जाइए, पूरा उन्नीस तक लिखिए, तो ऐसे भी कर सकते हैं आप, या ईजी तरीका है मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। वो कौन सा तरीका है कि देखिए कहाँ तक इसको पॉजिटिव चेंज कर रहे हैं ना, पहले को दूसरे से चेंज कर रहे हैं, यानी कि ऑड वाला चेंज कर रहे हैं, ऑड वाला चेंज कर रहे हैं, पहले को दूसरे से चेंज कर रहे हैं। अब देखिए उन्नीस तो ऑड है, ऑड को किससे चेंज कीजिएगा, टी से, क्योंकि टी कितना है, बीस है, पॉजिटिव है, तो आपका आंसर क्या कितना आ जाएगा यहाँ पे, आपका आंसर आ जाएगा बीस टी, क्योंकि एस को किससे चेंज कीजिएगा, टी से। ऑड को इवन से चेंज कर रहे हैं, देखिए ऑड को इवन से चेंज कर रहे हैं, ये चीज़ ध्यान रखिए, ऑड को किससे चेंज कर रहे हैं, इवन को चेंज कर रहे हैं। चलिए ये भी टाइप आपको समझ में आई, आई होप आपको आइए गया होगा। चलिए आ गया है तो फिर इससे एक और question करिए, इस पर एक और question इस पर दे रहे हैं, उसको कीजिए, बहुत ईजी question है। चलिए ये नया टाइप सीखते हैं। इसमें question कह रहा है कि अंग्रेजी वर्णमाला के अक्षरों को बाएं से प्रत्येक चौथे अक्षर को हटाते हैं, ठीक है, यानी कि ए से लेकर हम जेड तक लिखते हैं ना, उसमें से प्रत्येक को हम चौथे अक्षर को हटा दिए। फिर क्या कह रहा है कि दाएं से हम प्रत्येक पांचवें अक्षर को हटाते हैं, यानी शुरू से कितना, बाएं से कितना, बाएं बाएं इधर ए से स्टार्ट होगा, बाएं हो जाएगा, बाएं से चौथे अक्षर को हटा दिए, चौथे अक्षर को, और दाएं से पांचवें अक्षर को हटा रहा है, ठीक है। यहाँ पे दो question बन रहा, दो question है, ध्यान से सुनिएगा।
पहले शुरू से चौथे को हटा रहा है, चौथे अक्षर को हटा रहा है, फिर लास्ट से यानी दाहिना से पांचवें अक्षर को हटा रहा है, ठीक है। उसके बाद question यहाँ पे कह रहा है कुल कितने अक्षर हटाए गए। उसके बाद अगला है हटाए गए अक्षरों में आठवां अक्षर कौन सा होगा। अगला है कुल कितने वॉवेल हटाए गए, और अगला है दाएं से हटाए गए अक्षरों में तीसरा अक्षर कौन सा होगा। अब फिर लास्ट question है कि बचे हुए अक्षरों में बाएं से सातवां अक्षर कौन सा होगा। चलिए इस question को डील करते हैं, ठीक है। आपका हर एक question बहुत ही यूनिक question होगा और बहुत ही अमेजिंग, बहुत ही मज़ा आने वाला question है, ठीक है। चलिए इसको ध्यान से देखिए। कह रहा है कि अंग्रेजी वर्णमाला के अक्षरों को बाएं से प्रत्येक चौथे अक्षर को हटाते हैं। तो टोटल हम यहाँ से लिखते हैं A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. आप कोशिश कीजिएगा कि एक ही लाइन में टोटल मतलब लिख दे, ठीक है ना। अपने पेज पे एक ही लाइन में लिखने का प्रयास कीजिएगा, ताकि इससे जो है ना आप नीचे लिखिएगा तो वो कैलकुलेशन में आपका दिक्कत करेगा, ठीक है। यहाँ पे आपके कैलकुलेशन जो कीजिएगा उसमें दिक्कत करेगा, ठीक है। अब देखिए प्रत्येक चौथे अक्षर को हटा रहा है ना। अब देखिए यहाँ से ध्यान से देखिए, प्रत्येक आपका चौथे अक्षर हटा रहा है तो चौथा अक्षर कौन सा हो जाएगा आपका, यहाँ से हो जाएगा चौथा अक्षर डी, ठीक है। ये राइट से हट रहा है, लेफ्ट से हट रहा है। देखिए पहले क्या है, बाएं से यानी लेफ्ट से हटाना है, एल से हटाना है, लेफ्ट को एल से सूचित करते हैं। तो चौथा हटाइए, डी हट जाएगा चौथा। फिर आइए एक हट गया, फिर चौथा हटाइए, पहला दूसरा तीसरा, उसके बाद कौन सा हटेगा, एच हट जाएगा। फिर उसके बाद देखिए पहला दूसरा तीसरा, उसके बाद कौन सा हटेगा, एल हटेगा। फिर देखिए पहला दूसरा तीसरा, उसके बाद पी हटेगा, पहला दूसरा तीसरा चौथा, उसके बाद टी हटेगा, पहला दूसरा तीसरा, उसके बाद चौथा, एक्स हट जाएगा, ठीक है। कितना हटा दिए बाएं से, एक दो तीन चार पाँच छः, छः हटा दिए। अब यहाँ पे आइए, अब राइट से हटाते हैं। राइट से कितना हटाना है, राइट से हमको पांचवा हटाना है, इसको लिख ही देते हैं L one L two L three L four L five L six, total यानी यहाँ पे लिख देते हैं ताकि हमको कैलकुलेशन करने में आसानी हो। यहाँ से देखिए अब पाँच दाएं से कितना हटाना है, पाँच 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 हटाना है, पाँच मतलब पाँचवें को हटाना है, पाँच पाँच नहीं हटाना है, पाँचवें को हटाना है, यानी कि जो पाँचवें नंबर पे रहेगा वो हटाएंगे। पहला दूसरा तीसरा चौथा पाँचवा हट गया, ये आर वन या आर से कितना लिख लीजिए इसको, आर सेवन लिख लीजिए टोटल, यानी कि यहाँ पे लिख रहे हैं तो आर सेवन लिख लीजिए, ठीक है। ये हट गया। अब देखिए पहला दूसरा तीसरा चौथा पाँचवा, ये नहीं गिनेंगे, जो कट गया उसको नहीं गिनना है, ठीक है, जो बच गया उसको गिनना है। पहला दूसरा तीसरा चौथा पाँचवा, एन है, यहाँ पे आर एट हो जाएगा टोटल, यहाँ पे लिख रहे हैं, ठीक है। चलिए उसके बाद एम बच गया, पहला दूसरा तीसरा चौथा पाँचवा, जी कट जाएगा यहाँ से, जी आपका आ जाएगा आर नाइन हो जाएगा, आर नाइन नहीं हो जाएगा, ये एक दो तीन कर लीजिए इसको भी, R one R two R three. अब देखिए पहला दूसरा तीसरा चौथा पाँचवा, ए कट गया, आर फोर. यहाँ से आपको आंसर देने में आसानी होगी। देखिए आपका question सॉल्व हो गया।
देखिए कोई दिक्कत, कोई दिक्कत तो नहीं होना चाहिए। अब देखिए क्वेश्चन क्या है, कुल कितने अक्षर हटाए गए। अब देखिए नीचे कितना है, छः हटाया गया, ऊपर कितना है, एक दो तीन चार, छः और चार कितना होता है, दस। टोटल कितना हटाया गया, इसका आंसर हो जाएगा दस। अब यहाँ देखिए हटाए गए अक्षरों में आठवां अक्षर कौन सा है। अब देखिए आठवां अक्षर पहले कितना हटाया, छः हटाया, उसके बाद सातवां ये हो जाएगा, आठवां ये हो जाएगा। आठवां अक्षर कौन सा है, एन हो जाएगा। अब आगे देखिए कुल कितने वॉवेल हटाए गए। अब वॉवेल को गिनेंगे, ए भी हट गया है, एक हट गया, उसके बाद यहाँ पे देखिए उसके बाद कौन सा पी है, यू है, यू हट गया, यानी दो। कुल कितने वॉवेल हटाया हट गया, कुल कितने वॉवेल हटाए गए, यानी कि कुल टोटल वॉवेल दो हटाए गए, ठीक है। कौन कौन, ए और यू हटाए गए, ठीक है। अब उसके बाद चौथा देखिए, दाएं से हटाए गए अक्षरों में तीसरा अक्षर कौन सा होगा, यानी कि आर थ्री कौन सा हो जाएगा, जी हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा, जी। अब लास्ट देखिए बचे हुए अक्षरों में बाएं से सातवां, बचे हुए अक्षरों में बाएं से सातवां, बाएं इधर है तो पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, सातवां, यानी बचा हुआ अक्षर सातवां कौन सा है, के है। चलिए बहुत ही आसान क्वेश्चन था, इस तरीके का और क्वेश्चन करते चलेंगे, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, उसके बाद फिर आपसे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन आप लोग पहले इसको नोट कर लीजिए, फिर अगला क्वेश्चन नोट कीजिए। चलिए ये उसी टाइप का अगला क्वेश्चन है। इसमें क्वेश्चन कह रहा है कि अंग्रेजी वर्णमाला के अक्षरों में दाएं से प्रत्येक तीसरे को हटाते हैं और बाएं से प्रत्येक चौथे को हटाते हैं, ठीक है। पहले दाएं से हटा रहा है, उसके बाद बाएं से हटा रहा है, ठीक है। क्वेश्चन उसमें था, पहले वाले में क्या क्वेश्चन था कि पहले वाले में बाएं से हटा रहा था पहले, उसके बाद फिर दाएं से हटाया। इसमें नहीं, इसमें उल्टा कर दिया कि पहले दाहिने से हटाया, उसके बाद फिर बाएं से हटाया। तो आप भी क्या कीजिएगा, पहले दाहिने से हटाइएगा और उसके बाद बाएं से हटाइएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ से आपसे टोटल छः क्वेश्चन पूछा गया है, और भी जैसा और भी क्वेश्चन बनाया जा सकता है, ठीक है। आपको सिर्फ केवल क्वेश्चन सॉल्व करने आ गया तो आंसर आपको देने आ जाएगा, ठीक है। यहाँ से क्वेश्चन है और ऑप्शन मैं बता रहा हूँ, मतलब ये पढ़ देता हूँ जो भी क्वेश्चन पूछा गया है। कुल कितने वॉवेल हटाए गए ये आपको बताना है, हटाए गए अक्षरों में दसवां अक्षर कौन सा होगा ये बताना है, बचे हुए अक्षरों में बाएं से पांचवा अक्षर कौन सा होगा ये बताना है, बाएं से हटाए गए अक्षरों में तीसरा अक्षर कौन सा होगा ये बताना है, कुल कितने अक्षर हटाए गए और कुल कितने वॉवेल हटाए गए, ठीक है। ये टोटल छः क्वेश्चन आपको बनाना है, ये आप खुद से बनाइएगा, अगले वीडियो में हम इसका सॉल्यूशन करेंगे, ठीक है। आपके लिए एच डब्ल्यू हो गया, ठीक है। आई होप आपको ये पूरा वीडियो समझ में आया होगा। अगर वीडियो समझ में आया होगा तो कमेंट कीजिए, नहीं समझ में आया तो भी कमेंट कीजिए, ठीक है, ताकि इससे हमको पता चलेगा कि आपको समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही रहने देते हैं, ठीक है। इस त, आ, मतलब हम जितना भी क्वेश्चन कराएंगे ना, हर, हर टाइप का क्वेश्चन अलग अलग, एक एक क्वेश्चन में आपको सिमिलरिटी नहीं दिखेगी, कोई क्वेश्चन आपको ये नहीं लगेगा कि कॉपी पेस्ट है। जैसे एक क्वेश्चन ये करा दिए फिर इसका कॉपी पेस्ट नहीं करेंगे, ठीक है, उसमें भी कुछ ना कुछ चेंज रहेगा, हर एक क्वेश्चन आपको चेंज मिलेगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप बने रहिए वीडियो के साथ और देखते रहिए, बहुत ही इंटरेस्टिंग मतलब क्वेश्चन सब है, जितना भी क्वेश्चन हम कराएंगे बहुत इंटरेस्टिंग लगेगा, ठीक है, बहुत ही मज़ा आएगा। तो आप लोग बने रहिए पूरे वीडियो के साथ। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए और दोस्तों में शेयर भी कर दीजिए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद, जय हिंद।